सो, ये है एस ट्वेंटी फोर ultra और new iPhone sixteen pro, pro max और नॉर्मल iPhone sixteen लॉन्च हो चुका है। आज हम कंपेयर करने वाले हैं एस ट्वेंटी फोर ultra को iPhone sixteen pro and pro max से। आपको दिखाऊंगा कि आईफोन ने क्या क्या इनोवेशन करा है और कंपैरिजन दिखाऊंगा दोनों फोन्स में। सो, हाँ जी, कैसे सारे के सारे वापस स्वागत है आपका हमारी एक और नई वीडियो में। तो वीडियो को स्टार्ट करते हैं, let's begin. मैं तो इतना ही कहूंगा, अगर आपके पास iPhone fifteen है तो आप उसी पे ही रहिए, सिक्सटीन पे ज्यादा कुछ चेंजेस हुए नहीं है। और बाकी बात रही कंपैरिजन की, तो स्टार्ट करते हैं। नए वाले आईफोन में आ गया न्यू कैमरा कंट्रोल बटन, लेकिन भाई हम तो ये दो बार दबा देते हैं तो हमारा कैमरा खुल जाता है। और इतनी कस्टमाइजेशन कर सकते हैं इन बटन्स के साथ कि आईफोन वालों ने कभी देखी भी ना होगी। एक्स्ट्रा बटन की इसमें जरूरत ही नहीं है, और अगर इसमें एक्स्ट्रा बटन दे दिया तो फिर हम उससे कितनी कस्टमाइजेशन कर देंगे वो तो हमें भी नहीं पता। सो, ये था new camera control button iPhone का, जो बहुत ही ज्यादा दिखाया गया है लॉन्च इवेंट में। अब हम आ जाते हैं कैमरा पे। न्यू चीज ऐड करी गई है मैक्रो फोटोग्राफी, जो कि आप एक्स्ट्रा लेंस लगाने की जरूरत नहीं है। वाइड एंगल जो लेंस होता है आईफोन का, उसी से आप मैक्रो फोटोग्राफी कर देते हैं। ये दिख रहा है, दिखाता हूं। एस ट्वेंटी फोर ultra ये दो साल पहले ही कर चुका था, कोई एक्स्ट्रा लेंस लगाने की जरूरत नहीं। एंड एप्पल इसको न्यू इनोवेशन करके अपने लॉन्च इवेंट में बता रहा है। हम सैमसंग में बारह मेगापिक्सल, पचास मेगापिक्सल और यहाँ तक कि दो सौ मेगापिक्सल, रियल दो सौ मेगापिक्सल की फोटो क्लिक कर सकते हैं और इतनी ज्यादा डिटेल आती है उस फोटो में, बस पूछो मत। आईफोन का एक और न्यू इनोवेशन है जो उन्होंने आधे घंटे से भी ज्यादा एक्सप्लेन करा है, वो था इनका four K one twenty F P S. आ जाओ फिर से आ जाओ। ये रहा सैमसंग का फोन। अगर हम इसमें चले जाते हैं मोर में, स्लो मोशन में, तो आप ऊपर देख सकते हैं यू एच डी, मतलब यू एच डी मतलब four K one twenty F P S, slow motion में तो है ही, ठीक है। अब हम चले जाते हैं प्रो वीडियो में, उसके बाद ऊपर यू एच डी सिक्सटी पे दबाएंगे, यहाँ देख सकते हैं U H D one twenty F P S, normal one twenty F P S वाली वीडियो भी रिकॉर्ड कर सकते हो। ऊपर आप देख सकते हैं eight K thirty F P S. और ऐसा नहीं है कि सिर्फ प्रो वीडियो में काम कर रहा है, अगर आप नॉर्मल वीडियो वाले सेक्शन में जाएंगे और ऊपर आप एट के थर्टी कर देंगे तो आप उसमें फाइव एक्स, वन एक्स दोनों लेंस के साथ eight K thirty F P S shoot कर सकते हो। रियल एट के होता है, इसमें अगर आप फोटो कैप्चर कर लेते हैं, वीडियो में से फोटो निकाल लेते हैं, वो बहुत अच्छी क्वालिटी की फोटो निकल के आती है। फाइव एक्स टेलीफोटो लेंस दिया गया है एस ट्वेंटी फोर ultra में है, और एस ट्वेंटी फोर ultra की मैं बात ही नहीं कर रहा हूँ। नोट ट्वेंटी अल्ट्रा मेरे पास पहले एक फोन था, वो दो हज़ार बीस में लॉन्च हुआ था, उसमें था फाइव एक्स वाला टेलीफोटो लेंस। बाकी जूम की तो मैं बात करूंगा ही नहीं, ये तो चांद तक चले जाता है, तो कोई कंपैरिजन है ही नहीं जूम का। तो आईफोन एक्स्ट्रा बटन्स दे रहे हैं, ठीक है, मान लिया अच्छी चीज है, लेकिन उसके साथ साथ जो आप तुम एक्स्ट्रा बटन्स दे रहे हो उसमें एक फिंगरप्रिंट सेंसर भी तुम ऐड कर सकते हो, तो शायद वो बहुत ज्यादा बेनिफिट हो जाएगा जो लोग आईफोन यूज करते हैं। या मुझे लगता है आईफोन कुछ प्लानिंग कर रहा होगा कि अगले पांच साल बाद ये ऑप्शन लाएंगे फिंगरप्रिंट सेंसर का, और जो अभी एक्स्ट्रा बटन्स लगा रहे हैं उनको हटा के वहां पे सेंसर लगा देंगे। न्यू इनोवेशन, पुरानी चीज हटाओ नई चीज लगाओ, और नई भी पुरानी उठाओ।
ए आई में भी न्यू इनोवेशन करा है आईफोन ने कि आप नोट्स की समरी बना सकते हैं, नोट्स अलाइन कर सकते हैं। आओ मैं दिखाता हूँ, ये रहे नोट्स और ये रहे इनोवेशन जो सैमसंग पहले ही कर चुका है। न्यू चीज मेरे को लगी कि इसमें है इमेज जनरेशन, मतलब जो आप लिखोगे वही आपके सामने ए आई बना के दे देगा। ये आईफोन में है, लेकिन सैमसंग में क्या है, ये जादू की छड़ी, लिखना तो होता रहेगा, हम सीधा बनाते हैं और जो हम बनाएंगे वही ए आई के थ्रू वो बन जाता है और आप अपनी फोटो में बिल्कुल रियलिस्टिक चीजें बना सकते हैं। ये होता है इनोवेशन सैमसंग। जो आप ऑडियो रिकॉर्ड करते थे, आपकी कॉल रिकॉर्डिंग होती थी, उसकी आप समरी बना सकते थे ए आई के थ्रू। ऐसा आईफोन का कहना है, न्यू आईफोन्स में आया है, ऐसा हम सैमसंग में पहले से करते हुए आ रहे हैं। ए आई वाली इनोवेशन एक और चीज दिखाता हूँ। अगर आप कोई भी वीडियो रैंडमली अपने फोन में खोल लेते हैं, चाहे वो स्लो मोशन में रिकॉर्ड हुई हो, कितने भी एफ पी एस में रिकॉर्ड हुई हो, बस आपको फोन की स्क्रीन को पकड़ के रखना है, आपकी कोई भी वीडियो स्लो मोशन में बन जाएगी। ये लो भाई four K one twenty F P S, हमने फोर के वन ट्वेंटी लगाया भी नहीं, उसके बाद भी हम अच्छी खासी ए आई के थ्रू स्लो मोशन कर पा रहे हैं। हर वीडियो को, किसी भी वीडियो को। आपकी जो रील्स शॉर्ट्स बनाना बहुत आसान हो जाता है, एडिटिंग करना बहुत आसान हो जाता है फोन के अंदर ही। किसी भी वीडियो को स्लो मोशन बना सकते हो। एप्पल की ए आई फीचर्स और सैमसंग की ए आई फीचर्स को अगर कंपेयर करें, एप्पल में भी अच्छे हैं, लेकिन जो सैमसंग में है वो कम से कम दस या पांच गुना ज्यादा फीचर्स हैं सैमसंग के अंदर। आप लाइव कॉल ट्रांसलेट कर सकते हैं, लाइव इमेज ट्रांसलेट कर सकते हैं। इस जादू की छड़ी से पता नहीं क्या क्या कर सकते हैं। आधे फीचर्स तो मुझे इसके पता भी नहीं है, इतने ज्यादा फीचर्स हैं इसके अंदर और सारे काम आते हैं। मैं तो इतना एडिक्टेड हो चुका हूँ इनके ए आई फीचर से कि मैं अगर वीडियो एडिट या फोटो एडिट करता हूँ तो मैं पहले सैमसंग ए आई से ही करता हूँ, उसके बाद मैं प्रीमियर प्रो, कैपकट या किसी और लाइटरूम टाइप एप्स या सॉफ्टवेयर में जाता हूँ। आईफोन का सीरी और इम्प्रूव हो गया है, आपकी चीजें ढूंढने में हेल्प करेगा, लेकिन भाई ये तो गूगल लेंस पहले से ही कर रहा है, दस पंद्रह हजार का फोन भी कर देता है। और हमारे पास तो है सर्कल टू सर्च, हम किसी भी रील शॉर्ट्स या कहीं से भी कोई चीज पसंद आती है सर्कल टू सर्च कर लेते हैं। आप तो खाली कैमरा खोल के सर्च कर रहे हो। नया वाला ए आई सीरी इंग्लिश में तो आ चुका है, स्पेनिश, चाइनीज, फ्रेंच में आएगा, हिंदी का क्या? What about Hindi? S twenty four ultra जितने भी ए आई वाली चीजें हैं हिंदी में भी काम करती है। वो चैट को ट्रांसलेट करना हो, लाइव कॉल को ट्रांसलेट करना हो, बहुत सारी चीजें हिंदी में है। मतलब कोई इंडियंस के साथ भेदभाव नहीं है सैमसंग के थ्रू। लेकिन आईफोन iPhone पांच साल का अपडेट देता है, लेकिन एस ट्वेंटी फोर अल्ट्रा सात साल का अपडेट है इसके अंदर।
Yeah, yeah, yeah.
ये फोन पुराना तो नहीं होने वाला सात साल तक, सिक्स जी आए तब तक तो नहीं। गेमिंग से रिलेटेड आईफोन ने एक चीज हाईलाइट करी है, वो है रे ट्रेसिंग। रे ट्रेसिंग वाले इतने सारे गेम्स नहीं आए, लेकिन भाई इसमें वो चीज पहले से ही थी, तो कुछ खास इनोवेशन तो नहीं है। आईफोन टाइटेनियम में आते हैं, यहाँ भी टाइटेनियम है देख सकते हैं, और ये ब्लैक टाइटेनियम है एस ट्वेंटी फोर अल्ट्रा में। और मेरा अगर नॉर्मल फोन होता तो यहाँ पर बिल्कुल स्क्रैच पड़ जाते, और अभी तक ये बिल्कुल भी स्क्रैच लेस है।
हल्का सा भी स्क्रैच नहीं है, हल्का सा बिल्कुल न्यू जैसे फोन आया था वैसे का वैसा ही है। आईफोन में इस बार आपको न्यू कलर्स मिल रहे हैं टाइटेनियम में, और मेरे पास ये एस ट्वेंटी फोर अल्ट्रा का स्पेशल एडिशन है ब्लैक वाला। आपको इसमें ग्रे, येलो, पता नहीं कितने सारे कलर मिलते हैं। ऐसे आईफोन में भी कलर आ गए, तो कुछ नया नहीं है। बस कह सकते हैं कि वो कह रहे हैं कि ग्रेड फाइव का टाइटेनियम है। मान सकता हूँ सैमसंग ने टाइटेनियम में थोड़ी दिक्कत करी है कि मतलब टाइटेनियम दे दिया लेकिन थोड़ी लो क्वालिटी का दिया है। इस चीज में मैं कहता हूँ आईफोन आगे निकला है सिर्फ बिल्ड क्वालिटी में टाइटेनियम की। सैमसंग में बहुत सारे ए आई और फीचर्स है, अगर मैंने और सब कुछ एक्सप्लेन कर दिए इस कंपैरिजन में आईफोन वर्सेस सैमसंग में, तो मुझे लगता है आईफोन वालों को चक्कर आ जाएंगे। इनोवेशन क्या होती है मैं दिखाता हूँ सैमसंग का। ये है सैमसंग का फोन और इसमें बिल्कुल भी स्क्रीन में रिफ्लेक्शन नहीं आ रही है। और खास बात यह है कि जब ये लॉन्च हुआ था सैमसंग ने बिल्कुल भी अपने लॉन्च इवेंट में ये चीज नहीं बताई थी कि स्क्रीन में हमने कुछ ऐसी इनोवेशन या टेक्नोलॉजी डाली है कि ये लाइट को रिफ्लेक्ट नहीं करता, जिससे आपका देखने का बहुत एक्सपीरियंस है वो बहुत अच्छा हो जाता है। बाहर धूप में जाते हैं, धूप की रिफ्लेक्शन आंखों में पड़ती नहीं है, ऐसी स्क्रीन है इसकी, इसे बोलते हैं इनोवेशन। चलो कोई नहीं, आईफोन वालों ने एक इनोवेशन तो करी है, वो है प्राइस बढ़ा के। एक ही चीज दोनों में सेम है, वो है हीटिंग। दोनों फोन बहुत हीट करते हैं। अगर आप समर्स में ले जाएंगे बाहर तो दोनों बहुत ज़्यादा हीट करते हैं और दोनों ऑलमोस्ट कहते हैं कि इसको ठंडा होने दीजिए तभी आप इससे फोटो या वीडियो क्लिक करना। अब बहुत कम हो चुके हैं पहले के कंपैरिजन में, लेकिन स्टिल इन दोनों फोन्स में हीटिंग है, तो इस चीज में दोनों भाई भाई हैं, हीटिंग में भाई भाई है। और मैंने आपको कंपैरिजन दिखा दिया। अब आप नीचे कमेंट सेक्शन में लिख देना who is the winner, Samsung S twenty four ultra या फिर iPhone sixteen pro and pro max. Innovation को ध्यान में रखना। I am not a Samsung fan but a Android fan. So guys ये था iPhone sixteen Pro Max versus S twenty four Ultra, जिसमें मैंने आपको बहुत सारी चीजें एक्सप्लेन करी है, कौन है बेटर और ए आई के फीचर्स एक्चुअल में किस फोन में है, सिर्फ कहने के लिए नहीं है। सब्सक्राइब कर देना और आईफोन वाला तुम भी सब्सक्राइब कर देना यार, तुम्हारा फोन बहुत अच्छा है यार। अब तो मतलब कॉल रिकॉर्डिंग भी होती है, है ना। मजे में लेना वीडियो, दिल पे मत लेना, क्योंकि ये मैंने रियलिटी है जो आप सबको दिखाई है। एस ट्वेंटी फोर अल्ट्रा के पास ज्यादा क्वालिटी है और ज्यादा फीचर्स हैं, और वो भी कम प्राइस में। अगर कंपेयर करें आईफोन से तो दस बीस तीस हजार रुपए सस्ता ही रहता है। तो सब्सक्राइब कर देना चैनल को। Thanks for watching, bye bye. एक चीज तो भूल ही गए जो था टाइप सी। चलो ये तो पिछले साल की बात है, लेकिन मैंने सोचा मेंशन कर दूं, टाइप सी दस हजार के फोन में भी आ जाती है।